Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही ज़्यादा tasty and crispy dry soya chilli की रेसिपी। तो आज हम इनको बिना डीप फ्राई किए हुए बनाने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की हमारी soya chilli की रेसिपी को। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें soya chunks को बॉईल करना है। तो मैंने एक बर्तन में पानी गर्म कर लिया है और इसमें हमने एक कप soya chunks ऐड कर दिए हैं और इनको हम इस गर्म पानी में दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएं। तो दस मिनट बाद आप देख सकते हैं कि soya chunks हमारे काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं, अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हमें ना इनका सारा पानी स्क्वीज़ करके इनको निकाल देना है पानी से बाहर। तो यहाँ पे हमें इनको बहुत अच्छे से स्क्वीज़ करके इनका सारा पानी निकाल देना है। तो हमने यहाँ पे इनको अच्छे से स्क्वीज़ करके इनका सारा पानी निकाल लिया है। और यहाँ पे साइड में मैंने थोड़ी सी कुछ वेजीज़ ली है। तो यहाँ पे रफली चॉप जिंजर गार्लिक लिया है मैंने, दो ग्रीन चिली को ऐसे लंबाई में थोड़ा सा कट करके लिया है, थोड़ी सी ग्रीन कैप्सिकम, अनियन को क्यूब्स में कट करके और थोड़ा सा ग्रीन कोरिएंडर लिया है। आपके पास कलरफुल शिमला मिर्च हो तो आप वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इन soya chunks में ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच ही हम यहाँ पे फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच सोया सॉस और एक छोटा चम्मच ही चिली सॉस ऐड किया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच मैदा। तो अगर आपके पास राइस फ्लावर है ना तो आप मैदा की जगह राइस फ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हमें इन सारी चीज़ों को ना हाथ से बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि soya chunks में ना अच्छे से एक कोटिंग आ जाए। तो हम इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें लास्ट में हम एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और ऐड करेंगे ऊपर से, ताकि इनमें एक अच्छी सी एक्स्ट्रा कोटिंग आ जाए और जब हम इनको फ्राई करेंगे ना तो एक अच्छा सा क्रिस्पीनेस इनमें आए। तो ये हमने मैरिनेट कर लिया है। तो यहाँ पे साइड में मैंने एक बोल में ना एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके इसकी एक स्लरी बना के तैयार कर लेते हैं, जो बाद में हम अपनी ग्रेवी में यूज़ करने वाले हैं। और अब हम यहाँ पे एक पैन गर्म करेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे दो से तीन टेबल स्पून ऑयल। तो आज हम इनको बिना डीप फ्राई किए हुए बनाने वाले हैं। तो आज हम इनको शैलो फ्राई करके बनाएंगे और फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो ऑयल को हल्का सा गर्म हो जाने के बाद हमने जो अपने soya chunks मैरिनेट किए हैं ना, इनको हम इस ऑयल में ऐड कर देंगे और इनको हमें यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छा सा कलर आने तक, अच्छा सा क्रिस्प आने तक हमें इनको यहाँ पे इसी तरह से फ्राई करना है। तो बीच बीच में हम यहाँ पे इनको इसी तरह से चलाते हुए फ्राई करते जाएंगे। तो ये शैलो फ्राई करने से भी ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प बनेंगे और अंदर से एकदम मॉइस्ट भी रहेंगे। तो यहाँ पे अब हम इनको साइड में फ्राई होने देते हैं और यहाँ पे दूसरे गैस में हम एक कढ़ाई गर्म करेंगे। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड किया है। जिंजर गार्लिक हमने जो चॉप किया था वो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे ऑयल के गर्म होते ही। ग्रीन चिली भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है। और यहाँ पे गैस का फ्लेम ना हम हाई रखेंगे। इनको कुछ सेकंड्स के लिए सौते हो जाने देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे अनियन और कैप्सिकम भी ऐड कर देते हैं। और हमारे soya chunks भी हमने साइड में गैस में उनको फ्राई करने के लिए रख दिया, तो वो भी वहाँ पे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं।
और यहाँ पे कुछ सेकंड्स के लिए हम इनको चला लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मिनट तक इन सब्जियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है हाई फ्लेम पे। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच सो, सोया सॉस ऐड किया है मैंने, एक चम्मच ही रेड चिली सॉस और दो चम्मच हम यहाँ पे टोमेटो केचप ऐड करेंगे। तो अब हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कर लेते हैं। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे विनेगर ऐड किया है, आधा छोटा चम्मच फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे क्योंकि सॉल्ट हमने soya chunks में भी ऐड किया है और सॉसेस में भी सॉल्ट है, तो सॉल्ट हमें यहाँ पे हिसाब से ऐड करना होगा। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को और फिर हमने जो कॉर्नफ्लोर की स्लरी बना के रखी थी ना, वो हम इसी टाइम पे यहाँ पे ऐड करेंगे। और यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेंगे क्योंकि हम यहाँ पे अपनी ये ड्राई soya chilli बना रहे हैं। अगर आप ग्रेवी वाली बना रहे हैं तो फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए soya chunks भी हमारे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, एकदम क्रिस्पी हो गए हैं ये। तो इनको भी हम इसी टाइम पे यहाँ पे ऐड कर देंगे और यहाँ पे अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। और गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। तो हम इनको बहुत ज़्यादा देर अब यहाँ पे हमें इनको फ्राई नहीं करना है, वरना फिर ये सॉगी हो जाएंगे। लास्ट में मैंने इसमें थोड़ा सा ग्रीन कोरिएंडर ऐड कर दिया है। आपके पास अगर स्प्रिंग अनियन है तो आप वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और ये हमारे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ड्राई soya chilli बनके तैयार हैं। तो चलिए अब हम एकदम क्विकली इनको सर्व कर लेते हैं। तो आपने देखा बहुत आसान है इनको बनाना एंड ट्रस्ट मी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं ये। परफेक्ट वेज स्टार्टर है ये। और हमने इनको आज शैलो फ्राई करके बनाया और फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।